आप सबों का competitive examination preparation channel में स्वागत है। और इस वीडियो लेक्चर्स को स्टार्ट करने से पहले बता दें कि हम लोग इस लेक्चर सीरीज़ में जो करने वाले हैं, एक तो एवरी डे एक न्यू क्वेश्चंस आप लोग को मिलेगा और उसके नेक्स्ट डे उस क्वेश्चंस का हम लोग सॉल्यूशंस भी अपलोड करेंगे। तो उससे आप लोग को एवरी डे अपने कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई कर के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं और नेक्स्ट डे आंसर्स को अपना मैच कर सकते हैं, या फिर कोई डाउट्स हो तो उसको अपने कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। तो आज से हम लोग एक क्वेश्चन को समझते हैं और उसके बाद आप क्वेश्चंस के अंत में जो नए क्वेश्चन जो होंगे उसको आप सॉल्व करने का कोशिश करना और कोई प्रॉब्लम्स हो तो उसको कमेंट में आप डालना। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं हम लोग। Civil service examination 2018 में आया हुआ सेट ए में क्वेश्चन नंबर 38 है। एक पुस्तक विक्रेता ने रुपीस एक्स प्रति पुस्तक की दर से भूगोल की ए पुस्तकें बेची, रुपी रुपया एक्स प्लस टू प्रति पुस्तक की दर से इतिहास की ए प्लस टू पुस्तक बेची तथा रुपीज़ एक्स माइनस टू प्रति पुस्तक की दर से गणित की ए माइनस टू पुस्तकें बेची, तो उसका कुल बिक्री रुपया में कितनी है? ये चार ऑप्शन हैं। तो बता देंगे क्वेश्चंस हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही इसलिए प्रोवाइड कर किया जा रहा है कि जो जो हिंदी मीडियम से है उसके लिए भी हेल्पफुल हो जाएगा, जो इंग्लिश मीडियम में है उसके लिए भी हेल्पफुल हो जाएगा। तो ऑलरेडी playlist में काफ़ी UPSC के Civil Service exam से क्वेश्चंस के अपलोड किया गया सॉल्यूशंस को, तो आप उसको देख सक, सकते हो कि इस तरह का क्वेश्चंस आता है, तो उस तरह से अपना लेवल ऑफ प्रिपरेशन को इंक्रीज कर सकते हो। तो क्वेश्चंस जो है यहाँ पर हम देखते हैं, a book seller sold a number of geography text books at the rate of X rupees per books, A plus two number of history text book at the rate of rupees X plus two per book and A minus two number of mathematics text book at the rate of rupees X minus two per book. What is the total sale in rupees? तो हम लोग इस क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को समझेंगे। तो क्वेश्चंस में हम समझते हैं geography, हिस्ट्री और मैथमेटिक्स, मतलब भूगोल, इतिहास और गणित। पहला जो रो है वो नंबर ऑफ बुक्स का है, दूसरा सेलिंग प्राइस पर बुक, मतलब कितना विक्रय मूल्य है एक बुक का वो लिखा हुआ है। जैसे geography के, भूगोल के ए बुक्स हैं और हर एक बुक का जो सेलिंग प्राइस है मतलब विक्रय मूल्य एक्स एक्स है। उसी तरह से इतिहास के मतलब हिस्ट्री के A plus two number of books हैं और सेलिंग प्राइस जो है पर बुक एक्स प्लस टू है। उसी तरह गणित मतलब मैथमेटिक्स के A minus two number of books हैं और हर एक बुक का selling price X minus two है। तो टोटल सेलिंग प्राइस पूछा जा रहा है कि टोटल सेलिंग प्राइस कितने हो गए। तो ए बुक्स नंबर ऑफ बुक्स ए है और एक्स पर बुक है, तो मतलब ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो geography का टोटल बुक्स का selling price A into X हो गया। उसी तरह से हिस्ट्री इतिहास के टोटल सेलिंग प्राइस हो जाएंगे A plus two into X plus two, mathematics के minus two into X minus two हो जाएंगे। फिर इसको सिंप्लीफाई जब करेंगे ए एक्स हो गया, फिर ए को ये दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे A into X two A, फिर टू एक्स और फोर हो गया। फिर ये दोनों जब मल्टीप्लाई करेंगे ए को एक्स से और माइनस टू को माइनस टू एक्स, फिर माइनस टू ए और माइनस माइनस प्लस फोर हो जाएगा। फिर हम लोग देख सकते हैं plus two A minus two A cancel हो जाएगा, two X minus two X cancel हो जाएगा, A X A X A X तीन बार है तो थ्री ए एक्स हो गया और चार और चार आठ हो गया। तो मतलब हम कह सकते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा थ्री एक्स प्लस एट होगा, ये ऑप्शन नंबर बी। तो अब जो नए क्वेश्चंस जो आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए दे रहे हैं वो जो आप ट्राई करोगे, ये क्वेश्चन नंबर, ये क्वेश्चन है, अ, Civil Service Examination 2018 के सेट ए का। किसी परीक्षा में पास होने के लिए एक विद्यार्थी को 40% अंक चाहिए। मान, मान लीजिए कि उसे 30 अंक मिलते हैं तथा वह 30 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, तो परीक्षा में अधिकतम अंक कितने हैं? ये चार ऑप्शन हो गए। A student has to get 40% marks to pass in an examination. Suppose he get 30 marks and fails by 30 marks, then what are the maximum marks in the examination? तो ये क्वेश्चन आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए दिया जा रहा है, तो आप लोग इसको कोशिश करो, इसका सॉल्यूशन हम लोग नेक्स्ट डे अपलोड करेंगे वीडियो। आप पहले खुद से ट्राई करो। Thank you.